हेलो पेरेंट, इस वीडियो को आप ध्यान से देखिए। इसी पैटर्न से यूनिट फर्स्ट का ऑनलाइन एग्जाम होगा, जिसमें एक क्वेश्चन के फोर ऑप्शन होंगे और सही आंसर पर आपको टिक लगाना होगा। ऐसे ही आपको अपने बच्चे को प्रैक्टिस कराना है। देखिए, यहाँ पे मैंने एक क्वेश्चन राइट किया है, what is the colour of your hair. इसके मैंने फोर ऑप्शन दिए हैं, red, blue, black and white. तो यहाँ पे इसका सही आंसर है ब्लैक। तो ब्लैक के नीचे जो बॉक्स है उसमें हमने सही का टिक कर दिया है। ऐसे ही आपको एग्जाम में भी बच्चों को कराना है। क्लियर? जितने रिटन एग्जाम होंगे वो इसी तरह से होंगे, लेकिन जो ओरल एग्जाम होंगे हमारे वो ऑनलाइन वीडियो कॉलिंग होगा। तो उसमें हम क्वेश्चन बच्चों से पुटअप करेंगे और बच्चे उसका आंसर देंगे। क्लियर है? तो इस टाइप से ही हमारा ऑनलाइन पेपर होगा। Thank you.
हेलो स्टूडेंट, आज हम G.K के क्वेश्चन लर्न और राइट करेंगे, ठीक है। टिक द correct option, मतलब हमें जो करेक्ट ऑप्शन है, इसमें चार ऑप्शन दिए गए हैं, एक क्वेश्चन के चार ऑप्शन हैं, जो करेक्ट है मतलब सही है उसको हमें टिक करना है, इसका यही मतलब है। ऐसे ही हम लोग G.K के सारे क्वेश्चन को आ, सही करेंगे, ठीक है। चलिए हम लोग पहला क्वेश्चन लेते हैं, how many nose do you have, मतलब आपके पास कितने नोज हैं। तो यहाँ नीचे देखिए, यहाँ पे फोर ऑप्शन दिए हैं, three, two, one and four. तो आपको पता है ना आपके पास कितने नोज है, वन नोज। तो हम वन के नीचे जो बॉक्स बना है उसको टिक कर देंगे। अब ये हमारा वन सही है तो यहाँ पे हमने टिक किया। अब हम सेकेंड क्वेश्चन है हमारा, how many finger do you have in one hand. One hand में हमारे कितने फिंगर हैं, कितने फिंगर होते हैं जैसे, तो नीचे five, six, four and eight, ये चार ऑप्शन है। तो आपको पता होगा वन हैंड में हमारे सिर्फ फाइव फिंगर होते हैं, तो हम यहाँ पे टिक करेंगे फाइव के नीचे बॉक्स में। ये हमारा राइट आंसर है। थर्ड क्वेश्चन है, how many legs do you have, आपके पास कितने लेग्स हैं। वन, पहला ऑप्शन वन, फिर थ्री, टू एंड फाइव। तो हमारा राइट आंसर क्या है, टू। हमारे पास टू लेग्स होते हैं तो हम टू के नीचे टिक करेंगे। ये हमारा राइट आंसर है। हमारा क्वेश्चन फोर है, what is the colour of your hair, आपके हेयर का कौन क्या कलर है, कौन सा कलर होता है आपके हेयर को। तो आपके हेयर देखिए नीचे हमारे ऑप्शन है blue, red, green and black. Blue नहीं होता, रेड नहीं होता, ग्रीन नहीं होता, तो आपका कौन सा कलर होता है हेयर का, ब्लैक। तो हम यहाँ ब्लैक के नीचे राइट करेंगे, ये हमारा राइट आंसर है। फिर हमारा फाइव क्वेश्चन है, हाँ, what is the colour of our an apple? What is the colour of an apple? Apple का कौन सा कलर होता है? Black, red, orange and blue. ये फोर आंसर है आपका। तो राइट आंसर क्या होता है? रेड। एप्पल किस कलर का होता है? रेड कलर का। तो यहाँ हम रेड के नीचे टिक कर देंगे। ठीक, अब हमारा सिक्स क्वेश्चन आता है, what is the national fruit of our country? हमारे देश का नेशनल फ्रूट मतलब राष्ट्रीय फल कौन सा है? Mango, apple, pear and लीची। अब ये फोर ऑप्शन है, तो इसमें हमारा नेशनल फ्रूट क्या होता है? मैंगो। तो हम मैंगो के नीचे टिक कर देंगे। फिर seven question, what is the national flower of our country? हमारे राष्ट्रीय, हमारा राष्ट्रीय फ्लावर क्या है? मतलब हमारा फ्लावर मतलब फूल, हमारा राष्ट्रीय फूल कौन सा होता है? Rose, lotus, lily and dahlia, ये चार ऑप्शन हैं। तो हमारा राष्ट्रीय फूल यानी नेशनल फ्लावर होता है लोटस, तो हम लोटस के पास टिक कर देंगे। ठीक, ये हमारा राइट आंसर है। अब एट क्वेश्चन आया, what is the colour of leaf? Leaf means होता है पत्ती, लीफ मीन्स होता है पत्ती। तो what is the colour of leaf पूछा है कि लीफ का क्या कलर होता है। तो आपको पता है green, red, orange and blue, ये फोर ऑप्शन, ऑप्शन है। तो आपको पता है ना कि लीफ का कलर होता है ग्रीन, तो हम ग्रीन के नीचे जो बॉक्स है उसको टिक कर देंगे। अब अब नाइन क्वेश्चन हम देखते हैं, what is the national tree of our country? मतलब हमारा नेशनल ट्री कौन सा है, राष्ट्रीय पेड़ कौन सा है। ठीक है, अब यहाँ फोर ऑप्शन है, peepal, neem, mango tree and banyan tree. तो हमारा राष्ट्रीय पेड़ होता है बनियान ट्री। बनियान मीन्स होता है बरगद का पेड़, सबसे बड़ा होता है बरगद का पेड़, तो हमारा नेशनल ट्री बनियान ट्री होता है। तो यहाँ हम टिक मारेंगे बनियान के पास। ठीक है, ten question, we take dinner at, मतलब हम डिनर कब लेते हैं? डिनर मीन्स होता है रात का खाना। ठीक है, तो यहाँ पे फोर ऑप्शन है, afternoon, morning, night and evening. तो हम डिनर किस टाइम लेते हैं? हम लोग नाइट में लेते हैं, तो हम नाइट के पास टिक कर देंगे। ठीक है चिल्ड्रन, चलिए आज हम लोग का ये Classwork कंप्लीट हो गया। ऐसे ही सारे क्वेश्चन को आपको लर्न करना है और इसका जो Homework है उसको कंप्लीट करके ऐप पे डाल देना और ऐसे ही आपको लर्न और राइट करना है एग्जाम में भी। ओके चिल्ड्रन, यह आप लोग का Homework है, इसको कंप्लीट करके ऐप पे डाल दीजिएगा। ऐसे ही ऑनलाइन पेपर में आप लोग का क्वेश्चन आएंगे। Okay children, bye.